मेरे को share market के बारे में कुछ पता लगा, कुछ और छानबीन करी, घर वालों से पूछा, तो घर वालों के दिमाग में एक हमेशा से मिथ बना हुआ था पुरानी फैमिलीज़ के कि ये एक जुआ है, तू अगर इसमें पैसे लगाएगा तो हार जाएगा। उन्होंने Trading, investing, उनको ये सब पता ही नहीं था कि क्या होता है और कैसे होता है। तो उस टाइम मैं 18 साल का नहीं हुआ था, तो अगले ही दिन मैंने पता किया और कहाँ से डीमैट अकाउंट ओपन होते हैं, तो मैंने चुपचाप अपनी मदर का डीमैट अकाउंट ओपन करवाया और ओपन करवाते ही मैंने जो पैसा बचाया था या जो छोटे-छोटे बिजनेस करके जो पैसा कमाया था, वो एक रुपये का वोडाफोन आइडिया मैंने बाईस हज़ार क्वांटिटी खरीदी और वो बाईस हज़ार क्वांटिटी जैसे ही खरीदी, वो उसी दिन ही थोड़े टाइम बाद ही लॉस में चली गई, एक दो घंटे बाद ही। तो घर वालों ने डांटा कि तूने जुए में पैसे हार गया या तेरे को देख बोला था, तो उसको छोड़ दिया। लगभग एक साल बाद मेरे पास एक मेल आती है जिसमें मेरे कुछ शेयर डेबिट हो जाते हैं। तो जब मैंने उनको खोल के चेक किया तो वोडाफोन आइडिया नौ रुपये के लगभग पे आ गया था। तो उस दिन मुझे लगा कि यार मैंने अभी इसमें कुछ भी नहीं किया, सिर्फ पैसा लगा के छोड़ दिया और मेरे पैसे की ग्रोथ इतने टाइम्स हो गई। अगर मैं इसमें और सीखूंगा या और अच्छा अपने आप को मेहनत करूंगा तो मैं कहाँ तक ग्रो हो सकता हूँ। ट्वेल्थ का रिजल्ट जा ही चुका था, कुछ करना था कॉलेज के साथ साथ, तो मैंने और पढ़ना शुरू किया और इसके बारे में बुक्स रीडिंग करी और जाता गया। तो मैंने तीन चार कंपनियों में इंटर्नशिप करी, जैसे अराइज इन्वेस्टमेंट, एबीबी इन्वेस्टमेंट और हमारी एक फरीदाबाद की एक काफ़ी रिनॉन्ड कंपनी थी जेके इन्वेस्टमेंट। तो वहाँ पे काम करने के साथ साथ मैंने ऑलमोस्ट एक साल पूरी इंटर्नशिप, डेढ़ साल इंटर्नशिप करी चार कंपनियों के अंदर, कहीं पे तीन महीने की, कहीं पे चार महीने की और कहीं पे छः महीने की। तो उसके अंदर मैंने दो से ढाई लाख रुपए बचा लिए थे और कुछ जो पार्ट टाइम बिजनेसेस चल रहे थे तो थोड़ा बहुत लाख डेढ़ लाख रुपए वहाँ से भी बचा लिया था। तो अब मुझे लगा कि अगर मुझे ग्रो होना है तो मैं खुद के लिए Trading करूंगा या इन्वेस्टमेंट करूंगा और अपने क्लाइंट्स लेकर आऊँगा जिनके पोर्टफोलियो संभालूंगा, तो मैं और अच्छा रिटर्न कमा पाऊंगा। तो मैंने चार लाख रुपए से Trading शुरू करी और एक डेढ़ दो महीना मैंने बहुत अच्छे ट्रेड्स करे, जिसमें मैंने ऑप्शंस भी किया, फ्यूचर्स भी किया, कैश मार्केट में भी ट्रेड किया, कमोडिटी में भी किया। और इन सब में ट्रेड करने के बाद मुझे ये लगा कि हाँ यार, मैं कर तो अच्छा रहा हूँ, मैं कमा भी पा रहा हूँ और मैं अपनी फैमिली का धीरे धीरे करके जो लॉसेस थे या जो मार्केट के क्रेडिट्स थे वो पे भी हो रहे हैं। तो अब मेरे को लगा कि मेरे को ग्रो होने के लिए मेरे को एक्स्ट्रा पैसों की ज़रूरत है जिससे मैं काम कर पाऊँगा। तो फैमिली को बोला तो फैमिली के दिमाग में तब भी वही था, ये तो जुआ है। तो फिर मैंने अपना बेस्ट फ्रेंड की हेल्प से दस लाख रुपए सात परसेंट पे पर मंथ के ब्याज पे किसी फाइनेंसर से ले लिए, जो कि मेरी सबसे बड़ी मेरी लाइफ की गलती थी। और ये गलती इसीलिए थी कि मेरे को लगा कि इस लाइन में पैसा हमारे लिए हेल्प करेगा। और जैसे ही मैंने पहले दिन ही ट्रेड किया ऑप्शंस के अंदर, तो उस दिन मेरे को दो लाख रुपए का सीधा सीधा घाटा हो गया।
तो वो दो लाख रुपए का घाटे के बाद मुझे एक चीज़ समझ आई उस दिन कि यहाँ पे कैपिटल मैटर नहीं करती, पैसा मैटर नहीं करता, आपकी नॉलेज, आपकी स्किल्स पूरी ठीक होनी चाहिए तो आपको ठीक रहेगा और उसके बाद ही आप पैसा बनाओगे और कम पैसे से भी पैसा बनाया जाता है। वो ओवर कॉन्फिडेंस से मैं उस दिन कॉन्फिडेंस पे आया। तो फिर मैंने धीरे धीरे चार महीने मेहनत करी, ट्रेड्स लगाए और ट्रेड लगाने के बाद मैंने साढ़े तीन चार लाख रुपए जो मैंने पैसा लिया था उसके ऊपर कमाया और जिस फाइनेंसर से लिया था और उसको वो पैसा वापसी किया और एक नॉर्मल स्टेज पे वापसी आ गया कि हाँ इससे मैं अपना धीरे धीरे ही करूँगा तो मैं अच्छा चलूँगा। सब अच्छा चल ही रहा था, इतने में कोविड आ गया और मार्केट कोलैप्स्ड, मार्केट पूरी की तरह गिर गई और फिर वही कंडीशन, मुझे कमाने के लिए या कुछ करने के लिए पैसा चाहिए था क्योंकि जो स्टॉक थे वो पोर्टफोलियो में आधे से भी नीचे जा चुके थे। तो मैं ट्रेडर के साथ साथ इन्वेस्टर भी था, तो मैंने एक स्टॉक पे स्टडी करी थी कि मेरे को लगा कि हाँ अगर मेरे को यहाँ पे और एक्स्ट्रा अपने आप को ग्रो करना है तो इस वाले आलोक इंडस्ट्रीज़ में अगर मैं पैसा लगाऊंगा तो मैं ज़्यादा अच्छे से कमा पाऊँगा। तो बट पैसा था नहीं, फादर को बोला, फादर ने हेल्प करी और जो फादर के बेस्ट फ्रेंड थे पंकज जी, उन्होंने उठा के दिए मेरे को ढाई लाख रुपए। उस ढाई लाख रुपए से मैंने आलोक इंडस्ट्री को एक रुपये पचहत्तर अस्सी पैसे के आसपास पे खरीदा और दो महीने के अंदर अंदर आलोक इंडस्ट्री को मैंने फोर्टी एट रुपीज़ पे सेल आउट कर दिया। उस दिन घर वालों को लगा कि अब हमने कमा लिया, कि हम अपना खुद का घर ले लेते हैं या और कुछ अपने मतलब शौक़ पूरे कर लेते हैं। तो घर वालों को मैंने थोड़ा सा झूठ बोला, नहीं इसमें से अभी टीडीएस कटेगा, इनकम टैक्स कटेगा, क्योंकि घर वालों को कुछ नॉलेज नहीं थी। तो फिर वो पैसा आया, कोविड टू आया और मार्केट फिर गिर गई। तो जो पैसा मैंने कमाया था उसको कोविड टू के अंदर हम मैंने पाँच से छः अलग अलग कंपनियों में री इन्वेस्ट कर दिया ताकि मैं और कमा सकूं। जब वो मेरे घर पे पता लगा तो मुझे फिर वही डांटा, एक बार किस्मत काम कर जाती है, बार बार वो किस्मत काम नहीं करती। और उस कैपिटल से जो मैंने कमाई थी और वो मार्केट ने एक डेढ़ साल बाद मुझे मेरी इन्वेस्टमेंट का रिटर्न दिया, तो मैंने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कैपिटल दस करोड़ रुपए की हासिल करी। वहाँ से मैंने डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस में एंटर किया, petroleum business, wedding business, interior business, finance और सीबीजी। वहाँ से एंटर करने के बाद मेरे घर वालों को भी थोड़ा सा विश्वास हुआ कि हाँ ये चीज़ अच्छी है और फाइनली हमने अपना खुद का घर ले लिया, from rented house to owned home, एक स्कूटी से मर्सिडीज़ तक, एक रेंटेड ऑफिस से अपने खुद के पैंतीस हज़ार स्क्वायर फीट के ऑफिस तक। ये सारा सफ़र एक दिन का नहीं था, बल्कि पाँच साल की मेहनत का था।
और इस सब में मेरे बेस्ट फ्रेंड राहुल गुप्ता, जिसका अनवेवरिंग सपोर्ट लाइफ लॉन्ग मेरे साथ रहा और इवन आज भी मुझे कोई प्रॉब्लम आती है, किसी चीज़ में प्रॉब्लम आती है, तो उसने हमेशा से मेरा साथ दिया। मैं आप सबको ये बताना चाहूँगा, जो आज इस लाइन में आना चाहते हैं या पैसा बनाना चाहते हैं, आप प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट लगा के, पीछे गाने लगा के या आप अपने उसको इंस्टा पे प्रमोट करके कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपकी ट्रेडिंग स्किल्स अच्छी हैं, आपके पास नॉलेज पूरी है, तो आप अपना लाइफस्टाइल चेंज करते करते धीरे धीरे आप इतना अच्छा पैसा बना सकते हैं और क्लाइंट्स आपके पास खुद आएंगे और आप जो अपने मुंह से पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस का अमाउंट मांगेंगे वो आपको देंगे। क्योंकि मुझे आज भी अच्छे से याद है, जब मेरे पास कुछ नहीं था और मैं क्लाइंट्स के पास जाता था तो सब यही बोलते थे, तू अकाउंट संभालेगा या तूने क्या कमाया पहले तू अपना दिखा। और आज फनीएस्ट पार्ट is this कि वो सारे के सारे आज मेरे क्लाइंट हैं। ये हकीकत है, लोग बोलते भी हैं कि जितना समुद्र में पानी नहीं है उससे ज़्यादा इस share market में पैसा है। और मैंने ये लग्जरी खुद जी है और जी रहा हूँ। मैं बता सकता हूँ कि कैसे इसने मेरी किस्मत बदली। तो आप भी ये सब कर सकते हैं, लेकिन कंसिस्टेंट मेहनत करनी पड़ेगी, रोज़ सब कुछ ध्यान देना पड़ेगा और खाली किसी और के भरोसे पे नहीं कि इसने मुझे टिप दे दी तो मैं इन्वेस्ट कर लूँ। तो मैं लास्ट में यही बोलना चाहूँगा कि किसी एक भी बंदे की मेरी स्टोरी से अगर लाइफ इंस्पायर और पॉजिटिव वे में चेंज हो सकती है तो मेरे लिए यही बहुत बड़ी बात है। I hope आप लोगों को मेरी कहानी अच्छी लगी हो and once again thank you.